नमस्ते बच्चों, हिंदी में हम पाठ पंद्रा खर्गोश और हाथी का अब्यास कर रहे हैं, जो एक पंच तंत्र में से ली गई हुई कहानी है और उसमें हमने देखा कि खर्गोश एक छोटा सा जानवर है, फिर भी हाथी जितने इतने बड़े जानवर की रक्सा करता है तो आज हम उस पाठ के सवाल जवाब देखेंगे तो सबसे पहले हमें मुहावरा दिया गया है जिसमें है गुस्से से कापना उसका मतलब होता है क्रोधी थोना एकले के खुबज गुस्से थाओ तो बाड़को अर्थ तो तमने खबर पड़ी गयो परन्तु तमारे आना पर्थी वाक्य बनावानू छे जेसे की कचुएने खर्गोश को जीतते हुए देखा तो वो गुस्से से कापने लगा तो आवी रिते तमारे तमारी रिते वाक्य बनावानू छे हवे आपड़े जोईए अव्यासना प्रस्नों प्रस्ना एक इस कहानी में तीन चित्र दिये गए है हर एक चित्र के संदर्भ में वर्नन लिखिये तो ये चित्र पहला चित्र है इसको आपको दियान से देखना है और जो जो भी इसमें आपको दिख रहा है उसके बारे में पर्नन करना है जैसे कि चित्र में क्या है कौन सा प्रानी है चित्र में खरकोस है कितने खरकोस है वो खरकोस क्या कर रहे है वो खूस है या फिर दुखी है या फिर कितने खूस है और कितने दुखी है वो खेल रहे है बेटे है खड़े है ये सब आपको दियान से देखना है और उसके बार में लिखना है अब ये दूसरे चित्र में क्या दिखाई दे रहा है कौन-कौन से प्राणी है हाथी है और खर्गोस है कितने खर्गोस है वो भी लिखना है और हाथी के सर पे जो है ताज जैसा उसका मतलब की वो हाथी का सरदार है और वो क्या करते हुए दिखाई दे रहे है स्करगोस ने अपने दोनों आगे के पेर है वो जोड रखे है मतलब कि वो नमस्ते प्रणाम कर रहा है या फिर बिंती कर रहा है हमारी कहानी याद किजिए उसमें क्या था वैसे ही आथी ने भी अपनी सून उठा रखी है तो वो क्या कर रहा है और उसके अलावा आपको क्या दिख रहा है बादल है वो सब आपको वर्नन करना है और ये है तीसरा चित्रा क्या दिख रहा है आपको तीसरी चित्रा में कितने हाथी है कितने खरगोस है और और भी कुछ है सरोबर में क्या है चंद्र है तो आपको ये सब लिखना है और कहानी में ऐसा चित्र कब आया था याद किजिए ये खर्गोश क्या कर रहे है हाथी को विंती कर रहे है फिर हाथी ने वो विंती मानी थी कि नहीं मानी थी मान ली थी और भूल का स्विकार भी किया था बाद में उनको भी चंद्र का प्रतिवीम हिंता कापता दिखाई देता है और वो सच में ऐसा समझ लेते हैं कि चंद्र तो हमसे कोपाई मान है फिर क्या हुआ? आथी जंगल को छोड़ कर दूर चले जाते हैं तो ऐसे ही आपको चित्र देख के वर्नन करना है प्रस्न बे मुहावरों के वाक्य प्रयोग के बारे में सही विकल्प चून कर सही का निसान कीजिए जीस में पहला मुहावरा है फुला न समाना उसका अर्थ होता है अत्यंत खुस होना जीस में पहला विकल्प है हर्स परिक्सा में अनुत्तिर्ण होने के कारण फुला न समाया दूसरा मोनाली स्कूल में प्रत्थम नंबर आई इसलिए वह फुली न समाया तीसरा सेट पाना चनकी जायदात लूट गई इसलिए वह फुले न समाया अवे बाढको तमने खबर छे के फुला न समाना नो अर्थ थाई चे अत्यंत खुस होई अवे पैलू वाक्या जो हो जोए हज परिकसामा अनुतिर्ण एटले के चारा माक्से पास थतो नथी तो पची ते खुस होई बीजा वाक्यामा मोनाली नो प्रत्थम नंबर आवे चे तो पची ते खुस होई के ना होई अने त्रीजा वाक्यामा सेट पाना चन्नी जे जाईदाच छे ते बद्धी लुटाई जाई छे तो पची ते खुस होई बराबर तो आवादी साच्चु वाक्ये कई थसे मोनाली ज्यारे स्कूल मा प्रत्थम नंबर आपास थाई छे तो ते खुबच खुस थाई छे अपने बिजनेस में या फिर जोव में या फिर किसी वी क्षेत्र में उतिर्न होते हैं और आगे बढ़ते हैं तो उसे प्रगति करना बोलते हैं तो आपको इस मोहावरे के तीन वाक्ये दिये गए हैं जैसे हमने पहले देखा वेसे ही आपको इन तीनों में से सच्चा वाक सतकार करना अगर कोई अच्छे मात से पास होता है या फिर किस इस परधा में नंबर आता है या फिर कुछ और अच्छा काम करता है तो हम उनको अभिवादन करते हैं यानि उनका सतकार करते हैं तो इस मुहावरे का भी आपको इस तीनों वाक्य में से कौन सा सही वाक्य है वो पसन तीसरा चित्र देखकर कहानी कहिए और उसको लिखना भी है जिसमें पहला चित्र क्या है नीचे लिखा हुआ है कच्छुआ और खर्गोस के बीच स्पर्दा हुई बच्चों आप सब ने ये कहानी पक्का सुनी होगी बराबर है ना अब एक एक चित्र को देखके हमें उसके बारे में वर्नन करते जाना है और कहानी लिखना है जैसे कि पहले चित्र में क्या है एक खर्गोस है और एक कच्छुआ है वो दोनों में एक दिन स्पर्दा होती है स्पर्दा किस बारे में थी स्पर्दा एक रेस थी के सबसे पहले नक्की किये गए स्थान पर कौन पहुँचता है कच्छुआ या फिर खर्गोस दूसरे जित्र में क्या है खर्गोस तेज दोड रहा है तो जैसे ही स्पर्दा सुरू हुई कच्छुए के पेर तो एक दम छोटे छोटे थे तो फिर वो चलता था तो एक दम दीरे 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 वो चलता था और खर्गोस तो दोडने में बहुत माहिर है तो वो तो फटा फट से जैसे ही स्पर्दा सुरू हुई वैसे ही दोडने लगा तीसरा चित्र खर्गोस सो गया तो दूसरे चित्र में हमने क्या देखा था खर्गोस आगे चला जाता है और कच्छुआ पीछे रह जाता है आराम कर लेता हूँ, जैसे ही कच्छुए को यहां आते देखूंगा, तो मैं फटा-फट से दोड़ कर फिर से आगे हो जाऊंगा, अब जब वो आराम कर रहा होता है, तो उसे नींद आ जाती है, चोथे जित्र में क्या है, कच्छुआ जीत गया, वो कैसे हुआ, खर्गोस से कच्छुआ केसे जीत गया, क्योंकि खर्गोस को मन में ऐसा हुआ, कि कच्छुए के सामने तो मैं ही जीतूंगा, उससे कही तेज में दोड सकता हूँ और वो तो दीरे दीरे चलता है ऐसे अभीमान वाले विचार करके वो तो आराम करने लगा और ऐसे ही उसको नीम दा गई तो फिर क्या हुआ कचुवा वहां से गुजरा उसने देखा कि खरगोस सो गया है और फिर वो दीरे दीरे आगे चला गया खरगोस ने आराम किया रास्ते में क्या कचुवे ने आराम किया होगा उसने भी खरगोस की तरह अगर आराम किया होता तो क्या वो जीतता तो इस कहानी में खरगोस नहीं जीता कचुवा जीता क्यों ऐसा क्यों हुआ है वो आपको सोचना है और आपको भी ऐसे ही चित्र में देखकर अपने हिसाब से कहानी बनानी है और फिर लिखनी है प्रस्न इस कहानी के आधार पर अपने साथियों से पुछने के लिए प्रस्न बनाकर लिखो तो आपको खुद से 5 प्रस्न बनाने है और नोटबूक में जवाब भी लिखना है जैसे कि इस परदा किस किस के बीच में हुई थी कौन सी सपरदा हुई थी कौन जीता क्यूं जीता वगेरा आप अपने तरीके से प्रस्न बनाकर लिखना तो आज हमने जितने भी सवाल जवाब देखे वो आपको अपनी नोटबूक में अच्छे से लिखना है अगले वीडियो में हम बाकी बच्चे सवाल जवाब देखेंगे तब तत के लिए बाई बाई